हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी का पराठा। गोभी का पराठा खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और साथ ही इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका जो आटा है उसे तैयार कर लेते हैं। हम आटे में डालेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच तेल। इन सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका जो आटा है हमें गूँथ कर तैयार करना है। इसका आटा ज़्यादा सख्त नहीं तैयार करना है हमें। ये देखिए, इतना सॉफ्ट रहना चाहिए। अब मैं इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देती हूँ और इसका जो स्टफिंग है वो तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने फूल गोभी को देखिए इस तरह बड़े बड़े पीसेस में काट के लिया हुआ है। आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े पीस हैं, ये देखिए। और इसे अच्छे से बारीक कस लेना है कद्दूकस में। इसी तरह हम सारे फूल गोभी को कस के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से जो बारीक जितना रहेगा उतना ही जो पराठा जो हमारा फटेगा नहीं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये पराठा कैसा लगा। ये देखिए, हम सारे फूल गोभी को कस के ले लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह मैं सारे फूल गोभी को कद्दूकस कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। जिसका जो डंठल है उसे हमें रख देना साइड में। ये देखिए सारे जो है फ्लावर कद्दूकस हो चुके हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। यहाँ पे मैंने डाला है दो छोटे चम्मच तेल। तेल गर्म होने पे हम डालेंगे जीरा, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कड़ी पत्ता और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं इसमें डालूँगी एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल लेते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें।
अब मैं इसमें डालूँगी बारीक कद्दूकस किया हुआ फूल गोभी। अब इसे डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, जो सारे मसाले जो हैं इसमें मिक्स हो जाए ताकि सारे मसालों का फ्लेवर जो है गोभी में अच्छे से आ जाए। अब इसे अपने स्वादानुसार नमक डाल लेंगे। इसे ढक के हम पकने देते हैं। पाँच मिनट के बाद देखते हैं, देखिए काफ़ी अच्छे से जो गोभी है वो सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक बार और मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग देखिए हमारी ठंडी हो चुकी है। अब मैं जो आटा मैंने तैयार किया था उसकी लोई तैयार करके ले लेती हूँ। इस तरह से देखिए हमें कटोरी का आकार देना है। स्टफिंग ठंडा होने के बाद ही आपको इसमें डालना है। ये देखिए इस तरह से इसे बंद कर लेना है जो इसका, इस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में मैं किस तरह से इसे बंद कर ले रही हूँ। फिर इसके बाद में आटा लगा के सूखा इसे हमें बेल के तैयार करना है। अगर अगर आपको लगे कि थोड़ा सा जो है स्टफिंग बाहर आ रही है तो आप सूखा आटा लगा के इसे फिर से बेल सकते हैं। यहाँ पे मैंने तवा गरम करने के लिए रख दिया था पहले से ही। अब मैं paratha जो है इस पर सेक के ले लेती हूँ। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद में हम इसमें लगा देंगे तेल। आपको जो भी आप यूज़ करते हो वो तेल लगा सकते हैं इस पर। और इसे पलट लेना है और दूसरी तरफ भी अच्छे से तेल लगा लेना है। आप चाहे तो इस पर बटर भी लगा सकते हैं। अब दोनों तरह से अच्छे, दोनों तरफ से अच्छे से पकने देना है। देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है पराठे में। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। इसी तरह मेरे चैनल को लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। ये देखिए paratha जो है तैयार हो चुका है। Thank you.